बादली से कांग्रेस विधायक एवं पूर्व क्रिशी मंत्री ओम परकाश धनकड को पटखनी देने वाले कुलदी वत्सने रविवार को हासी में पूर्व चेर परशन, प्रतिनिधी और कांग्रेस नेता सुमन शर्मा के आवास पर पत्रकारों से बाचीत करते हुए कहा कि भाजपा और जजपा से हर्याना की जनता का मो भंग हो चुका है और लोगों में मायूसी है। हर्याना प्रदेश की जनता चोधरी बुपेंदर सिंग हुड़ा जीर का सवन्निम करेकाल याद कर रही हैं जिन लोगों ने भाजपा की खिलाफ जजपा को वोट दिये थे। आज वे हैं अपने आपको ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। हालात ये हैं कि आज चोटाला अपने विधान सबक्षित्र उचाना के लोगों का सामना भी नहीं कर सकते। राजस्तान में सचिन पाइलेट द्वारा कॉंग्डेस से बगावत करने के सवाल पर उन्होंने कहा कि कॉंग्डेस पार्टी ने सचिन पाइलेट को पूरा मान सम्मान दिया। 26 वर्ष की उम्र में वे सांसत बने, 31 की उम्र में मंत्री, 36 की उम्र में प्रदेशा ध्यक्ष और 40 की उम्र में उप मुख्य मंत्री, इसते ज्यादा उनका सम्मान नहीं हो सकता था. इनको क्या तक्लीफ थी इनी ब्राद्रियों से, 12 ब्राद्रियों से इनको क्या तक्लीफ थी, उनके आने के बाद उनका माल के नहीं होता है, तो ये एक तरफ तो कहते हैं, हम गरीबों के हिद्की बात करते हैं, और दूसरी तरफ उनको मारने का काम करते हैं, दूसरी चोटाल बड़े साती चोड़ी करके कहता था कि में जाट अरक्सल में जो बच्चे बंद हैं उनको जेड़ों से भार निकाल लूगा उनके मुगद में वापीस लूँगा क्या हुआ जी आज लुका मनौरलाल खटर जी दो इस परदेश के मुख्यमंतरी थे एलेक्शन से पहले करणी सेना का जो राजपूर समाज का एक बहुत गरम उद्दा था उसमें बड़ा एजिटेशन हुआ कुछ बच्चों पर केश विदल हुए भरी जंद सवा में मेरे बादली हलके के अंदर चोक क पर यह का कि भी मैं राजपूर्द के जो करणी सेना के बच्चों पर मुख्यमंतरी वादा करता है और फिर उससे मुखर जाते तो कहीं ने कहीं करणी और कत्री में इनकी में अंतर है